Hello everyone, welcome to DSL classes. हमारा आज का नेक्स्ट टॉपिक है organic chemistry के बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में हम जान रहे हैं। उसका हमारा नेक्स्ट टॉपिक है रेजोनेंस इफेक्ट। जैसे कि आपने मेरी पिछली वीडियो देखी होगी और उसमें मैंने इंडक्टिव इफेक्ट और इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट के बारे में बात किया था। तो जिसने भी नहीं देखा हो वो इंडक्टिव इफेक्ट और इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट के बारे में हमारी लास्ट वीडियो वो ज़रूर देखिए, क्योंकि ये एक सीक्वेंस है, तभी आपको नेक्स्ट वीडियो का टॉपिक समझ आता है जब आप पहले वाला उससे रिलेटेड पार्ट जो है वो देख लेते हैं। तो आज हम उसी इफेक्ट में ही तीसरा इफेक्ट जानने चाह जानने जा रहे हैं, that is a resonance effect. Very important part in the, uh, benzene, especially for the benzene compound it is very important. बाकी रेजोनेंस तो और काफ़ी जगह दिखाई देगा, लेकिन बेंजीन के लिए ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है। तो ऐसे ही एक बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट जो है वो अनअकैडमी भी लेके आया है, Ascend, A S C E N D के नाम से, Ascend All India Championship Test Series. इसमें आपको क्या करना है, ये सिक्स टू ट्वेल्थ के लिए है टेस्ट सीरीज़ जो है। इसमें आप 11 बजे से जो है आपका ये स्टार्ट होगा, संडे के संडे ही हो रहा है ये। जैसे कि अभी कमिंग संडे जो है आपका सिक्स दिसंबर और सिक्स दिसंबर तक चलेगा ये पूरा सीरीज़ जो है। अभी कमिंग संडे पर आपका फिर ये होने वाला है। तो इसमें आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना, जो आपने NCERT का सिलेबस पढ़ा हुआ है उसको रिवाइज करना है एंड then आपको जाके वो टेस्ट सीरीज जो है वो अटेंड करनी है, बस इतना सा काम। लेकिन इससे होगा क्या, आप सोचोगे इससे क्या होगा, हम इससे क्या होने वाला है? इससे ये होने वाला है कि आप जीतने वाले हो स्कॉलरशिप प्रोग्राम फाइव लैक्स तक का, है ना। तो फाइव लाख तक के प्राइजेस आपको मिल सकते हैं। प्लस इसमें आपको फ्री सब्सक्रिप्शन भी मिल सकता है, ठीक है। तो ये जो टॉप जो टॉप में आएँगे, जो टॉप पोजीशंस में आएँगे, ये उनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। एंड प्लस बाई चांस आप नहीं बन पाते टॉप रैंकर, आपने ज़्यादा रिवाइज नहीं करने को मिला, आज अभी जैसे आप बिजी हो तो आपने NCERT सिलेबस भी अच्छे से नहीं देखा बाई चांस, पर आप अटेंड करिए इसे। इससे आप क्या होगा कि आपका रिवीजन होगा, प्रॉपर चैप्टर का रिवीजन हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा आपको कितना रह गया है अभी दोबारा करना, फिर नेक्स्ट संडे अच्छे से तैयारी करके दीजिए। तो ज़रूर करो अटेंड ये।
अपने आप को एनरोल करो और इसके इसका जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। तो ये सिक्स टू ट्वेल्थ के लिए है और आप फाइव लाख तक के एवरी मंथ जो है स्कॉलरशिप प्रोग्राम्स जो हैं वो जीत सकते हो। तो very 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 amazing part लेके आए हैं Unacademy Ascend करके। चलो अटेंड करना ना भूलना इस संडे, ठीक है? ज़रूर करिएगा अटेंड। और कुछ नहीं करना आपको, कोई पैसे नहीं देने, कोई डिपॉजिट नहीं करना, कोई कुछ ऐसा नहीं, बस एक फॉर्म भरना है और अपने आप को एनरोल करना है उसके लिए एंड then आप वो Test Series दे सकते हो, ठीक है ना? बहुत बढ़िया चीज़ है एंड फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको रिवीजन भी मिलेगा, सब कुछ होगा। तो उसी में हम एक टॉपिक इंपॉर्टेंट पढ़ने वाले हैं यहाँ पर। जैसे Unacademy का ये Ascend के बारे में मैंने आपको इम्पोर्टेंस बताई, ऐसे ही हमारा टॉपिक जो है वो रेजोनेंस। आज हम बात करने वाले हैं रेजोनेंस इफेक्ट के बारे में। एंड जैसे मैंने बताया, it is very important effect for the compound having the alternate double and single bond. ये एक ऐसा फिनोमिना है बेटा जो कि पाई इलेक्ट्रॉन के डीलोकलाइजेशन की वजह से डेवलप होता है। जैसे आपने इसके बारे में थोड़ा केमिकल बॉन्डिंग लेसन में भी पढ़ा होगा, मैं थोड़ा सा हिंट देती हूँ आपको ओजोन का लेकर कि ओजोन में तीन ऑक्सीजन एटम होते हैं, ये वन टू थ्री मैंने जैसे हम मार्क कर लें तो इसमें अल्टरनेट डबल बॉन्ड पोजीशन है, एक, एक एटम का दूसरे एटम के साथ डबल बॉन्ड है और तीसरे का सेकंड वाले के साथ सिंगल बॉन्ड है। बट ये कंडीशन जो है वो चेंज भी हो सकती है, इसका ये भी सिचुएशन हो सकती है कि ये दोनों बॉन्ड डबल बना रहे हो और ये सिंगल बना रहा हूँ एटम। तो इन that case क्या होता है कि ये जो शिफ्टिंग ऑफ सिंगल बॉन्ड तो परफेक्ट है, सिंगल बॉन्ड तो स्टेबल है, लेकिन जो डबल बॉन्ड है वो उसका डीलोकलाइजेशन इतना फास्ट होता है इन दोनों एटम्स के बीच में, इतनी जल्दी जल्दी वो चेंज होता है कि पाई इलेक्ट्रॉन जो है वो पूरे मॉलिक्यूल में छा जाता है, जिसे हम कहते हैं डीलोकलाइजेशन ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन हो जाता है। एंड ये मैंने हाइब्रिड स्ट्रक्चर इसका शो किया है क्योंकि वी आर नॉट डेफिनेट, कुछ रिएक्शन जो है वो इस स्ट्रक्चर को, अ, जो है प्रूव करती हैं और कुछ रिएक्शन इस स्ट्रक्चर से प्रूव होती हैं। एंड सेकेंडली दोनों साइड जो बॉन्ड लेंथ है वो भी क्या आती है, इक्वल आती है, जबकि डबल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ हमेशा सिंगल बॉन्ड से कम होती है। लेकिन क्योंकि यहाँ पर पाई बॉन्ड इतनी तेजी से अल्टरनेट पोजीशन पर जाता है कि दोनों साइड का जो बॉन्ड लेंथ है वो भी सेम हो जाती है। तो this is, this phenomena, uh, is called the resonance phenomena in which the delocalization of electron take place. And ये कहाँ पर दिखाई देगा, जहाँ पर एक डबल और एक सिंगल ऐसे अल्टरनेट पोजीशंस पर हों, जैसे कि ओजोन में, सल्फर डाइऑक्साइड में और हमारे सबसे इम्पोर्टेंट कंपाउंड बेंजीन में।
लाइक this. इसमें देखिए बेंजीन में, बेंजीन एक ऐसा कंपाउंड है जिसमें कि अल्टरनेट तीन बॉन्ड डबल होते हैं और तीन ही अल्टरनेट पोजीशन पर सिंगल बॉन्ड होते हैं। तो ये डबल बॉन्ड यहाँ भी हो सकता है, यदि मैं इसे वन मान लूँ और ये कार्बन टू, तो वन टू के बीच में, थ्री फोर के बीच में, and then next last five and six के बीच में हो सकता है। लेकिन ये बॉन्ड की सिचुएशन ये भी हो सकती है कि यहाँ पर हो, नेक्स्ट यहाँ हो, तीसरा यहाँ पर हो। ये दोनों जो पोजीशंस हैं वो इतनी फास्टली चेंज होती हैं कि हम कुछ रिएक्शंस इसके अकॉर्डिंग आती हैं, कुछ रिएक्शन इसके अकॉर्डिंग आती हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट, सारी जो बॉन्ड लेंथ्स हैं, all the six bond length, वो इक्वल आती हैं। वो यहाँ ऐसा नहीं है कि शॉर्टर होंगी डबल बॉन्ड में, लॉन्गर होंगी सिंगल बॉन्ड में, क्योंकि वहाँ ना तो डबल बॉन्ड का पता है कि फिक्स कहाँ पर है, ना सिंगल बॉन्ड का पता है कि वो वहीं फिक्स है, तो वो चेंज हो रही है पोजीशन बार बार। सो रेजोनेंस हमें यहाँ भी दिखाई दे रहा है जिसमें कि ये जो पाई इलेक्ट्रॉन है बेंजीन के, वो जल्दी जल्दी डीलोकलाइज होते रहते हैं, अपनी जगह बदलते रहते हैं और पूरी रिंग में, ये पूरे रिंग में इलेक्ट्रॉन जो हैं वो छा जाते हैं, जिसे मैं कहूँगी डीलोकलाइजेशन ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन पूरे रिंग में हो जाता है। और ये हम शो कर रहे हैं इसे हाइब्रिड की फॉर्म में। हाइब्रिड स्ट्रक्चर क्या है, जो इंटरमीडिएट स्ट्रक्चर इसका, जिसे हम डॉटेड लाइन से शो करते हैं, या फिर बेंजीन में मैं यहाँ पर बीच में एक रिंग भी बना दे सकती हूँ, जिससे ये शो हो रहा है कि इसमें डबल बॉन्ड कहाँ फिक्स है वो हमें नहीं मालूम है, तो पूरे इसमें ये घूम रहा है, छा रहा है, ठीक है। तो रेजोनेंस का बहुत अच्छा एग्जाम्पल जो है वो हमें बेंजीन में दिखाई देता है। अब ये रेजोनेंस क्यों कंपाउंड जो है वो क्यों शो करते हैं, what is the application behind this, कि why they are showing the resonance, इतना मनचाहा उन इन प्रोसेस क्यों है उनके लिए ये। तो इससे क्या होता है बेटा कि जो कंपाउंड रेजोनेंस शो करते हैं वो कंपाउंड ज़्यादा स्टेबल होते हैं, दूसरे नॉर्मल कंपाउंड से ज़्यादा स्टेबिलिटी उनमें आ जाती है, क्योंकि उस रेजोनेंस में जाने के लिए उनकी एनर्जी जो है वो खर्च होती है, जिसे हम रेजोनेंस एनर्जी कहते हैं। और due to that expenditure of energy वो जो उनका स्ट्रक्चर बाद में बनता है वो ज़्यादा लोअर एनर्जी पर आकर स्टेबल हो जाता है। इसलिए रेजोनेंस कंपाउंड प्रीफर क्यों कर रहे हैं, क्योंकि वो उनको ज़्यादा स्टेबिलिटी गेन कर रहे हैं वो इसकी हेल्प से। तो चलिए स्टेबिलिटी की बात हो गई, एप्लीकेशन की बात हो गई। अब हम बताते हैं आपको बेंजीन में रेजोनेंस जो है वो दो टाइप से मिलता है हमें। organic chemistry पर चलते हैं अभी हम ओजोन एसओ टू की बात कर रहे थे। Now coming to the organic chemistry कि ये जो रेजोनेंस है बेंजीन के अंदर जो दिखाई दे रहा है वो दो टाइप का होता है। इसे हम मीजोमेरिक इफेक्ट भी कहते हैं। एंड एक होता है प्लस आर इफेक्ट और एक होता है माइनस आर इफेक्ट।
तो प्लस आर इफेक्ट के बारे में पहले देखते हैं कि प्लस आर इफेक्ट क्या होता है। हम्म तो देखें, चलिए प्लस आर इफेक्ट को मैं प्लस एम इफेक्ट भी कहूँगी। एम का मतलब है मीजोमेरिक इफेक्ट और आर का मतलब है रेजोनेंस इफेक्ट। अब ये कैसे डेवलप होगा और कौन से ग्रुप हैं जो इसे डेवलप करेंगे, जिनकी वजह से होता है। ऐसे ग्रुप्स जो कि इलेक्ट्रॉन जिनके पास एक्स्ट्रा लोन पेयर है डोनेट करने के लिए, बेंजीन की तरफ देने के लिए, उन या जिन्हें हम कह रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप हैं, उन्हें जिनसे डीलोकलाइजेशन का प्रोसेस बेंजीन में बढ़ जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, वो ग्रुप यदि बेंजीन से अटैच हो जाएं तो वो डीलोकलाइजेशन को और बढ़ा देंगे, तेज कर देंगे। तो ऐसे ग्रुप जो हैं वो क्या कॉज करेंगे, they will cause plus R effect, मतलब रेजोनेंस को और बढ़ा देना। तो इसलिए प्लस के लिए हम कह रहे हैं कि और इंक्रीज कर रहा है, that means plus R effect दे रहा है। तो कौन कौन से हैं ग्रुप वो, जैसे कि ओ एच ओ के ऊपर दो लोन पेयर्स होते हैं ऑक्सीजन के पास, तो ये बेंजीन की तरफ डीलोकलाइजेशन को और एनहेंस कर देंगे। सिमिलरली कोई भी हैलोजन का एलिमेंट जैसे कि क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, यदि बेंजीन रिंग से जुड़ा हो, क्लोरोबेंजीन, आयोडोबेंजीन, ब्रोमोबेंजीन, तो उसमें क्लोरीन, ब्रोमीन जितने भी हैलोजन हैं उनके पास तीन लोन पेयर होते हैं जो कि बेंजीन की तरफ शिफ्ट हो सकते हैं, उनमें से एक पेयर आराम से शिफ्ट हो जाता है। Ether group, O R is the ether group, इसमें भी ऑक्सीजन के पास दो लोन पेयर है। ऐसे ही thio alcohol group, sulphur is also having two lone pair, जिससे कि वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करके रेजोनेंस को और ज़्यादा बढ़ा सकता है रिंग के अंदर। तो बेटा आप समझ सकते हो कि ये जो ग्रुप हैं जो इलेक्ट्रॉन की डीलोकलाइजेशन को बढ़ा रहे हैं अपना इलेक्ट्रॉन बेंजीन को देकर, जिनसे इलेक्ट्रॉन किस तरफ जा रहे हैं, बेंजीन की तरफ मूव कर रहे हैं, उन्हें हम कहते हैं इलेक्ट्रॉन लीविंग ग्रुप्स कहते हैं। या फिर वो क्योंकि इलेक्ट्रॉन की जो डेंसिटी है वो ऑर्थो एंड पैरा पर बढ़ जाएगी, अभी आप देखोगे ऑर्थो एंड पैरा पर कैसे बढ़ती है, इसलिए उन्हें ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप भी कहा जाता है। जैसे मैं ये मैंने यहाँ लिखा है O and P means ortho and para directing group भी उन्हें हम कहेंगे। अब मैं एक एग्जाम्पल से आपको समझाती हूँ। फिनोल का मैंने एग्जाम्पल लिया, यहाँ पर ओ एच ले लिया है बेंजीन रिंग से जुड़ा हुआ। यहाँ oxygen is having the two lone pairs, ये आप डॉटेड से देख सकते हो, रेड से मैंने मार्क किया, these are the lone pair जो ऑक्सीजन के पास खाली पड़े हुए हैं, यूजलेस।
इनमें से क्योंकि बेंजीन डीलोकलाइजेशन कर रहा है अपने पाई इलेक्ट्रॉन की, तो ये जो इलेक्ट्रॉन पेयर है they can move towards the benzene, वो बेंजीन की तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं। ये ऑक्सीजन अपने इलेक्ट्रॉन पेयर बेंजीन को दे देता है, तो यहाँ से ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पाई बॉन्ड बना लेगा और इस पाई बॉन्ड के बनने से इस इलेक्ट्रॉन जो यहाँ डबल बॉन्ड में पाई इलेक्ट्रॉन है उसके ऊपर फोर्स लगेगा और वो इलेक्ट्रॉन पेयर नेक्स्ट कार्बन पर शिफ्ट हो जाएगा। अब ये कार्बन जो है वो बन गया इलेक्ट्रॉन रिच पॉइंट और ऑक्सीजन ने क्योंकि अपना इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट किया है, दिया है, तो उसके ऊपर आ गया पॉजिटिव चार्ज और डबल बॉन्ड बन गया ऑक्सीजन और कार्बन के बीच में। पहला कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड क्रिएट हो गया। दूसरे कार्बन पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी अभी फिलहाल टेम्परेरीली बढ़ी हुई है। ये पॉइंट कहलाता है इसका ऑर्थो पॉइंट, जहाँ पहले पहले पॉइंट पर कंसंट्रेशन या इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वो बढ़ जाती है। अब क्योंकि इस कार्बन को तो अपनी स्टेबिलिटी चार वैलेंसी से पूरी करनी ही है, तो वो नेक्स्ट कार्बन से रिक्वेस्ट करता है कि भाई चलो हम अपना ये वाला जो फ्री इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ पर डबल बॉन्ड में ले लेते हैं तो मेरा बॉन्ड पूरा हो जाएगा। अब वो कार्बन मान तो जाता है थर्ड वाला, लेकिन उसे अपना इलेक्ट्रॉन पेयर नेक्स्ट कार्बन को देना पड़ता है क्योंकि ये फोर्स आ रहा है पीछे से इलेक्ट्रॉन पेयर को लेकर। तो ये कार्बन, ये दोनों कार्बन डबल बॉन्ड बना लेते हैं इस लोन पेयर से और नेक्स्ट जो पाई इलेक्ट्रॉन है वो शिफ्ट हो जाता है नेक्स्ट कार्बन पर। इस टाइप से ये चेन चलती रहेगी। फोर्स जैसे जैसे आगे जाएगा पाई इलेक्ट्रॉन की का डीलोकलाइजेशन होता रहेगा। ये वाला जो पॉइंट है जहाँ दूसरे, दूसरी जगह जाकर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ी है, this is called the para. And again जब ये आगे शिफ्ट होगा तो ये पॉइंट इलेक्ट्रॉन रिच बनेगा कॉर्नर का, this is also again the ortho point. तो एक तरह से इस पूरी सिचुएशन में दो ऑर्थो एंड एक पैरा सिचुएशन इलेक्ट्रॉन रिच हो जाती है डिलोकलाइजेशन के दौरान, इसलिए हम इन्हें ortho and para directing group भी कहते हैं। अब यहाँ से ये घूमता हुआ इलेक्ट्रॉन वापस डबल बॉन्ड पर ही फोर्स लगाएगा और फिर ये इलेक्ट्रॉन पेयर अपना ऑक्सीजन पर दोबारा वापस चला गया उस फोर्स की वजह से जो डिलोकलाइजेशन वजह की वजह से आ रहा था। अब ये सिचुएशन पहले वाली सिचुएशन ही डेवलप हो गई। पहला एंड लास्ट वाला जो है वो देखने में सेम लग रहे हैं, लेकिन यदि आप बॉन्ड की सिचुएशन देखोगे डबल बॉन्ड की, तो वो सिचुएशन जो है वो बदल चुकी है, अपनी पोजीशन चेंज कर चुकी है। तो इस टाइप से ये पाई बॉन्ड का क्या हो जाता है, पूरे इसमें डीलोकलाइजेशन रिंग में हो जाता है। तो यदि आपको क्लियर नहीं हुआ है तो इसे पॉज कर, इसे दोबारा रिवाइंड करिए एंड दोबारा देखिए, दोबारा समझिए कि मैंने कैसे इसको शिफ्ट किया है, इलेक्ट्रॉन पेयर को आगे आगे कैसे शिफ्ट किया।
एंड then यदि आपको समझ आ गया तो एक बार पॉज करिए वीडियो को। एंड सेम स्ट्रक्चर पांच रेजोन, ये सब क्या कहलाएंगे, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, हाइब्रिड स्ट्रक्चर्स कहलाएंगे। इसके पांच बनते हैं। इसी टाइप के आप बना के देखिए अपने आप क्लोरोबेंजीन के और ईथर के। आर मतलब एल्काइल ग्रुप है, आप अभी इसे आर की फॉर्म में ले लीजिए, अदरवाइज आगे आप C S three C two H five में इसे बदल सकते हो। तो यहाँ पर ये ईथर के साथ और क्लोरोबेंजीन के साथ इसी टाइप से आप इन्हें बनाकर प्रैक्टिस करिए। अभी पॉज करिए and do it, uh, right now. Then आपको अच्छे से अपने आप करेंगे तो समझ आएगा कि किस टाइप से इन्हें डीलोकलाइज करना है। तो I think आपने करके देखा होगा एंड चेक करिएगा आंसर्स उसके साथ मिला लीजिएगा कि कैसे आपने शिफ्टिंग ठीक की है या नहीं। ओ एच को बस रिप्लेस करना है क्लोरोबेंजीन से, बाकी पैटर्न सेम रहेगा। तो वो था प्लस आर इफेक्ट, क्योंकि इलेक्ट्रॉन ग्रुप से, फंक्शनल ग्रुप से बेंजीन की तरफ शिफ्ट हो रहे थे, तो they are the leaving group. Minus R effect या माइनस एम इफेक्ट कब प्रोड्यूस होगा? जब ऐसा ग्रुप बेंजीन के साथ जुड़ जाए जो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ शिफ्ट करे, अपनी तरफ खींचे, रिंग में से पाई इलेक्ट्रॉन को भी अपनी तरफ अट्रैक्ट करे, तो इन्हें अट्रैक्टिंग ग्रुप, विड्रॉइंग ग्रुप भी कहते हैं। These groups are also called electron withdrawing group. और इनकी वजह से जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी थोड़ी कंपैरेटिवली मेटा पॉइंट पर बढ़ेगी, इसलिए इन्हें मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप भी कहा जाता है। तो इनमें आते हैं nitro group, ketonic group, acidic, carboxylic acid, nitrile, और कीटोन जहाँ है वहाँ पर आप एल्डिहाइड भी ले सकते हो, तो एल्डिहाइड भी। तो ये सारे कैसे ग्रुप्स हैं जो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं and therefore they are called E W G group. E for electron, W for withdrawing and G for group. तो हम इन्हें क्या कहते हैं, ई डब्ल्यू जी। ठीक है, अब देखते हैं कि माइनस आर कैसे कॉज होता है by taking one example. Nitro group में एक नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड होता है और दूसरे के बीच में कोऑर्डिनेट बॉन्ड होता है। तो यहाँ तो बॉन्ड शिफ्ट हो नहीं सकता क्योंकि ये सिंगल बॉन्ड है, लेकिन जहाँ पाई इलेक्ट्रॉन है वहाँ पर शिफ्टिंग हो सकती है। तो शिफ्टिंग कैसे होगी, क्योंकि नाइट्रोजन और दो दो ऑक्सीजन, ये तीनों ही मॉलिक्यूल एटम ऐसे हो गए जो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन नेगेटिव एलिमेंट्स हैं। तो यहाँ पर अब बेंजीन रिंग को उनके सामने हथियार डालना पड़ेगा और अपने पाई इलेक्ट्रॉन भी उन्हें ही शिफ्ट करके देने पड़ेंगे। तो यहाँ का जो पाई इलेक्ट्रॉन है that will move to the in between the nitrogen and carbon forming the double bond. And ये फोर्स यहीं नहीं रहता, ये फोर्स डेवलप किस लिए कहाँ से हो रहा है, क्योंकि ये ऑक्सीजन इस पाई इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही है।
तो that's why this oxygen will be having now the complete pair of electron of the double bond and इसने एक्वायर कर लिया नेगेटिव चार्ज, और यहाँ पर इस फोर्स की वजह से यहाँ डेवलप हो गया नाइट्रोजन और कार्बन के बीच में डेवलप हो गया डबल बॉन्ड, ये बन गया है यहाँ डबल बॉन्ड। अब ये तो हिलने वाले हैं नहीं मॉलिक्यूल्स, तो अब क्या होगा, अब इस डेफिशिएंसी को जो पॉजिटिव चार्ज यहाँ इस कॉर्नर पर डेवलप हुआ, क्योंकि यहाँ इसका इलेक्ट्रॉन तो छीन लिया गया और नाइट्रोजन को दे दिया गया, कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में चला गया, तो उस डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए जो नेक्स्ट डबल बॉन्ड है पाई इलेक्ट्रॉन, वो बेचारा अपने आप को यहाँ पर शिफ्ट करेगा कि चलो इसके पॉजिटिव चार्ज को हम कंप्लीट कर दें, ठीक कर दें। लेकिन उसके चक्कर में इस इलेक्ट्रॉन, इस कार्बन के पास पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो जाएगा, तो ये शिफ्टिंग ऑफ पॉजिटिव चार्ज होगी अब रिंग के बीच में। इस, इसकी कमी डेफिशिएंसी को पूरा किसने किया, नेक्स्ट पाई इलेक्ट्रॉन ने अपने आप को शिफ्ट करके किया, तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो गया, इस पॉइंट पर डेवलप हो गया। उसकी डेफिशिएंसी पूरा करने के लिए जो नाइट्रोजन के पास डबल बॉन्ड था अब वो वापस शिफ्ट हो जाएगा, और नाइट्रोजन के बॉन्ड को पूरा करना किसका काम है, ऑक्सीजन के ऊपर फोर्स लगा और उसे अपना इलेक्ट्रॉन वापस देना पड़ा, तो वापस सिचुएशन डेवलप हो गई जो पहले थी। लेकिन इस पूरे दौरान में आप देखोगे इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग की वजह से, पाई इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग की वजह से क्या हो गया है, जो पाई इलेक्ट्रॉन का यहाँ पर डबल बॉन्ड था बेंजीन में, उसकी पोजीशन कंप्लीटली चेंज हो चुकी है। ये आप यहाँ से और यहाँ से चेक कर सकते हो, दोनों की पोजीशन पूरी बदल चुकी है। ये ऐसे ही पूरे इसमें चलता रहता है, डिलोकलाइजेशन होता रहता है। और ये जहाँ जहाँ पर पहले इलेक्ट्रॉन रिच कंडीशंस आई थी ऑर्थो एंड पैरा पर, वहाँ पर इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी हो जाती है। और कंपैरेटिवली ये जो मेटा पॉइंट्स हैं, ये वाला और ये वाला, दो मेटा पॉइंट्स जो हैं वो कंपैरेटिवली इलेक्ट्रॉन रिच हो जाते हैं, और इसलिए इन्हें मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप भी कहा जाता है। बाकी मैं इसके लिए आपको ortho and para directing group या मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप क्यों कहते हैं, तो जब हम बेंजीन पढ़ेंगे organic chemistry का हाइड्रोकार्बन पार्ट, तो उसमें मैं आपको फिर क्लियर करूंगी दोबारा कि why these compounds are called ortho para and meta directing group. फिलहाल आप रेजोनेंस पर थोड़ा फोकस करिए, और जैसे मैंने ये पैटर्न आपको सिखाया कि ये कैसे चेंज करता है, डिलोकलाइजेशन कैसे होता है, पॉजिटिव चार्ज कैसे डेवलप हो रहा है, पॉज करिए video and do the practice for the benzoic acid and the benzaldehyde example.
जैसे इस नाइट्रो के लिए मैंने आपको बताया है, आप क्या करेंगे, सी ओ एच ग्रुप लेकर और एल्डिहाइड ग्रुप लेकर या कीटोनिक ग्रुप लेकर आप इनकी इसी टाइप से पैटर्न, इसकी रेजोनेंस स्ट्रक्चर बना कर देखेंगे। ठीक है, तो पॉज करिएगा एंड दोबारा खुद करके देखिएगा, एंड यदि नहीं आता है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, देन मैं आपको एक बार इनके स्ट्रक्चर्स भी बना के दोबारा दिखा दूँगी। यदि किसी भी स्ट्रक्चर में आपको प्रॉब्लम आती है देन यू कैन बता सकते हो, आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो कि आपको किस पार्ट में प्रॉब्लम आ रही है, मैं उसको दोबारा डिस्कस कर लूँगी। ठीक है, तो ये था हमारा आज का topic resonance effect. Minus R and plus R दो टाइप के रेजोनेंस इफेक्ट होते हैं, तो ये इसको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम फिर बात करेंगे एक और नए बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में organic chemistry के। टिल देन बाय एंड अपने अपना और अपनी फैमिली का अच्छे से ध्यान रखिए। Thank you very much.